नमस्कार दोस्तों, SKSTOCKTALKS में आपका स्वागत है। ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो इंट्राडे के लिए बेस्ट है, पहली बात। दूसरी बात ये कि मैं यहाँ पे मैं अपना नंबर लिख देता हूँ जिससे आपको आसानी रहे कि हम्म दूसरी बात ये, तीसरी बात ये कि आपको टेलीग्राम चैनल पे एक महीने वाला ऑफर मिल ही गया है। अगर जो लोग इंटरेस्टेड हैं तो वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं। मार्केट में वैसे भी फीस दे ही रहे हो। जब बोलता हूँ कि सीखो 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 तो कोई सीखने वाला तो है नहीं। टिप मैं देता नहीं। टिप देने का मतलब यह है कि मैं आपको एक तरीके से हैंडीकैप कर रहा हूँ, मेरा ऐसा सोचना है। हो सकता है आप लोग टिप से फ़ायदे में हो, कभी मेरे चैनल में कूद रहे हो, कभी और किसी के चैनल में कूद रहे हो। मेरे ग्रुप से जो लोग छोड़ के जा रहे हैं, मेरे प-, मेरे को पता रहता है किस ग्रुप में गए हैं, क्योंकि हम ट्रेडर्स जो हैं वो इंटरनली कनेक्टेड हैं सारे लोग, तो पता होता है कहाँ पर छोड़ के जा रहे हैं। तो मैक्सिमम लोग टिप वाले ही लोग हैं। अब जैसे इस कैंडल पे मैंने कॉल दे दी और किसी ट्रेडर ने पुट दे दिया, फिर आप क्या करोगे? वही है डिलेमा। सीखने पर किसी का ध्यान नहीं है कि मार्केट का बिहेवियर कैसा है, किस तरीके से सीख रहा है, किस तरीके से चल रहा है मार्केट, ठीक है। तो छोड़िए उन सब बातों को, उन सब बातों में कुछ नहीं रखा है। आपको खुद ही फैसला लेना है कि आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है। मैं आपको केवल रास्ता बता सकता हूँ कि क्या सही है और क्या गलत है। मैं आपको केवल और केवल रास्ता बता सकता हूँ, चलना आप ही को है, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं कल मार्केट किस तरीके से एक्शन रिएक्शन दे सकता है। कल मार्केट का जो एक्शन रिएक्शन होगा, सिंपली भाषा में समझते हैं। ये जो येलो वाली लाइन है ये एक रिएक्शन लेवल है। येलो वाली लाइन जो है Nifty में एक ये रिएक्शन लाइन बन रही है। Bank Nifty में उतना नहीं ये कारगर है, लेकिन Nifty में कारगर है। और अभी आप देखोगे पचास की मूविंग एवरेज के ऊपर है। अगर कल Nifty सत्रह हज़ार सात सौ दस को तोड़ के निकलती है तो हमारा अगला टारगेट यही दो सौ की मूविंग एवरेज होगा, जिसका जोन है सत्रह हज़ार आठ सौ बयासी, आठ सौ नब्बे, ये आप जा सकते हो। अगर यहाँ से तोड़ी तो फिर अट्ठारह हज़ार। लेवल को नोट कर लीजिएगा, केवल लेवल को मार्क करने चैनल पर मत आइए। मुझे ऐसे लोगों की कतई ज़रूरत नहीं है जो लोग चैनल पे आए और कॉपी करें पेस्ट करें, नहीं। समझिए क्यों दिया हुआ है ये लेवल, वो समझिए। जिस दिन आप ये समझ जाएंगे उस दिन आपको मेरी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी कॉल टिप्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सीखने पर ध्यान दीजिए, है ना जी, सीखने पर ध्यान दीजिए।
और अगर Nifty कल इसके नीचे निकलती है तो ये वाला जो लेवल है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ से Nifty नीचे की तरफ आती है तो आप यहाँ तक के लिए टारगेट लेना जो है 17,410 का। 17,410 से भी नीचे निकलती है तो अगला टारगेट 17,350 और 17,250। ऊपर के टारगेट आपकी, पहला टारगेट ही आपका 200 की मूविंग एवरेज है 15 मिनट के चार्ट पे, जबकि आप देखोगे 30 मिनट के चार्ट पे मार्केट पूरी तरीके से बाय में आ चुका है। ठीक है, 30 मिनट के चार्ट पे मार्केट पूरी तरीके से बाय में आ चुका है। ठीक है सर, अगर मार्केट कुछ हैवी टाइप का हो जाता है, हैवी गैप अप या हैवी गैप डाउन, तो मैं मार्केट में मैं आपको अपडेट करने की कोशिश करूंगा टेलीग्राम चैनल पे, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पे मैं आपको बताता रहता हूं मेरे मित्र कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। Bank Nifty का, Nifty का मैं कुछ ना कुछ वीडियो, कुछ ना कुछ पोस्ट, मैं कुछ ना कुछ डालता रहता हूं कि जिससे आपको पता चले कि मार्केट में एक्चुअली हो क्या रहा है। मैंने आपको ये दिया था, यहाँ से भी आपको समझना था, कल रात में मैंने दिया था, मैंने आपको ये भी जोन दिया था जहाँ आज यहाँ से मार्केट आज पलटा है। ठीक है, तो आपको ये सब समझना पड़ेगा, बिना समझे तो काम नहीं होने वाला है। आप, आपको अगर ये लगता है कॉल टिप्स लेके आप करोड़पति बन जाओगे तो लिख के दे रहा हूँ सैकड़ापति भी नहीं बन पाओगे। सैकड़ा मतलब 100 रुपया, हजारपति बनने की तो दूर है, करोड़पति लखपति तो सूरज को पकड़ने वाली बात हो गई। तो अपने आप पर काम कीजिए, अपनी लर्निंग पे फोकस कीजिए, अपने आप को सुधारिए, अपनी साइकोलॉजी बिल्डअप कीजिए, अपने धैर्य पर काम कीजिए। पैसा आपका दिमाग बना के देता है, कॉल टिप्स बना के नहीं देती है। कॉल टिप्स केवल और केवल आपको हैंडीकैप बनाती है। आप कहीं पर भी कोई भी ग्रुप ज्वाइन कर लो, कॉल टिप्स से आप पैसा नहीं कमा सकते, ये बात आप नोट, नोट करके रख लो, ये मैं बोल रहा हूँ। तो टेलीग्राम चैनल पर भी मैं आप लोग को, और मैं आपको वही ट्रेड देता हूँ जो मैंने अपने ग्रुप में भी दिया है। देखिए बेसिक टू एडवांस का ग्रुप है मेरा, मैंने सेम यही ट्रेड दिया है और आप लोग को भी वही ट्रेड दिया है। सिंपल 42,200 का पी। फिर हमारी मीटिंग भी हुई है, ठीक है जी। तो आज की क्लासेस की रिकॉर्डिंग भी आपको दे दी गई है। तो Nifty का अभी आपका ये हाल है। कल के लिए हमारा टारगेट रहेगा, अगर Nifty ऊपर जाती है तो अट्ठारह हज़ार, सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार नौ सौ का पहला टारगेट हमारा यही है। अगर इसके ऊपर हमको कोई बुलिश कैंडल मिलती है तो, या ये वाला रेजिस्टेंस तोड़ के ऊपर निकलती है तो, अगर ये रेजिस्टेंस तोड़ के ऊपर नहीं निकलती तो पहले पंद्रह मिनट वेट कर लीजिएगा, मार्केट में कूद मत जाइएगा, बहती गंगा में कुछ कूद लें। आज ये कैंडल बहुत से लोगों का बहुत कुछ लेकर गई है, मैं आपको पहली बात बता दूं, ठीक है। अगर heavy gap down heavy gap up की स्थिति में मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा। आइए अब एक बार ऑप्शन चेन देख लेते हैं कि ऑप्शन चेन में Nifty क्या बताना चाह रही है।
ऑप्शन चेन में जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकल के जो मेरे पास आ रहे हैं, वो पहला वाला जो सपोर्ट है सत्रह हज़ार छः सौ, फिर दूसरा वाला जो सपोर्ट है सत्रह हज़ार पाँच सौ। देखिए अब आ, अब देखिए इस बात से आपको ये सीखना है कि चार्ट पर ये कैसे दिखाई पड़ेगा। सत्रह हज़ार छः सौ और सत्रह हज़ार कितना बताया मैंने, सत्रह हज़ार छः सौ और सत्रह हज़ार पाँच सौ। तो सत्रह हज़ार पाँच सौ ये रहा जो मैंने आपको रिएक्शन लेवल दिया है, और सत्रह हज़ार छः सौ आपका ये रहा। और मार्केट अभी इसके ऊपर है, ठीक है जी। नीचे की तरफ रेजिस्टेंस क्या, ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस क्या बन रहा है वो भी देख लेते हैं। जो ऊपर की तरफ जो रेजिस्टेंस बन रहे हैं सर, सत्रह हज़ार सात सौ पे पहला ही रेजिस्टेंस है, लेकिन ये <coughs> सॉरी ये इतना अभी कारगर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो यहाँ पर संख्या कम है, ठीक है। तो एक इमीडिएट रेजिस्टेंस आपका हो गया सत्रह हज़ार सात सौ, फिर अगला इमीडिएट रेजिस्टेंस हो गया आपका सत्रह हज़ार आठ सौ। <clears throat> तो सत्रह हज़ार आठ सौ हमारा कहाँ बन रहा है चार्ट पे, सत्रह हज़ार आठ सौ आपका <clears throat> ये वाला जोन, यही वाला जोन है आपका पूरा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा दो सौ की मूविंग एवरेज के पास आपको थोड़ा सा क्या कहते हैं तेज़ तर्रार और अपनी निगाहें गड़ा के रखनी है कि मार्केट यहाँ से क्या रिएक्शन ले रहा है। क्योंकि अभी आप अगर डे चार्ट पे देखोगे, मैं आपको डे चार्ट का हिसाब किताब बता दूं, डे चार्ट पे अभी भी मार्केट सेल में ही है, ठीक है। और एक घंटे के चार्ट पे मार्केट आ गया है बाई में। देखो आप यहाँ पे एक घंटे पे मार्केट आ गया है बाई में और डे चार्ट पे सेल है। तो ये मार्केट के रिवर्स होने की संभावना पूरी है। दूसरी बात, जो बजट आने वाला है, बजट के बारे में भी मैं एक वीडियो डालूंगा आपके, आप लोगों के साथ। बजट की ऐसी कोई तैयारी नहीं है, लोग फालतू में यूट्यूब पे हवा बना के रखे हैं कि ये बजट वो बजट ऐसा बजट वैसा बजट। मेरा सेटअप जिस तरफ बोलेगा मैं उसी तरफ जाऊंगा, कोई अजट बजट नहीं, कुछ होने वाला ही नहीं, कुछ भी नहीं होगा। बजट के लिए मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा। कुछ नहीं करना है बजट है, लोग केवल यूट्यूब पे वीडियो डाल के केवल हवा बना रहे हैं बजट का, और कुछ नहीं। लोग केवल और केवल दूसरों के दिमाग से खेल रहे हैं बस। तो इसी के साथ ही Nifty की वीडियो एनालिसिस बंद करते हैं, समाप्त करते हैं। आप लोग अच्छे से ट्रेड कीजिए। अगर ऑफर के रिगार्डिंग अगर कोई बात करनी है, जैसा कि मैंने TELEGRAM पे दिया है, तो ऑफर के रिगार्डिंग अगर कोई बात करनी है तो आप मेरे को संपर्क कर सकते हैं। मेरे number eight five triple eight one eight four three four पे संपर्क कर सकते हैं। और बाकी आप अपना ध्यान रखें, आपके ऊपर आपके माता पिता का और भगवान का आशीर्वाद बना रहे। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।